अगर आप इंट्रोस्पेक्ट करेंगे तो पाएंगे हमारे ज्ञान का एक बड़ा भाग हमारे विश्वासों के आधार पर होता है, यानी कि विश्वास वो आधार है जिसके, जिसके ऊपर एक्चुअली हम कई सारी चीजें सीखते हैं। अब कई बार इस विश्वास पर अगर सवाल उठने लगे तो कई लोगों को घबराहट होती है या कई लोग एग्रेसिव हो जाते हैं। लेकिन आपको प्रशासनिक अधिकारी बनना है तो आपको इन इश्यूज को इनकी गहराई से समझकर सॉल्व करना होगा, यानी कि लोगों के विश्वासों पर ठेस नहीं पहुंचनी चाहिए और साथ में देश के लिए, समाज के लिए जो एडमिनिस्ट्रेटिवली आपको करना चाहिए प्रशासनिक रूप से, वो काम भी होने चाहिए। अब जरा हेडलाइन देखिए, mishaps due to stray cows killed 300 people in 30 months in Punjab. ये पंजाब गो सेवा आयोग का स्टेटमेंट है। 12 cows killed in Uttar Pradesh road accident, यानी कि नुकसान दोनों तरफ है, काउज भी एक्सीडेंट में मारी जा रही हैं और लोग भी मारे जा रहे हैं। अब जरा हमारे यहाँ काउज को इतना रेवर क्यों किया जाता है? एक तो धार्मिक विश्वास भी है और साथ में भारत एक एग्रीकल्चर कंट्री है, राइट? तो एग्रीकल्चर कंट्री है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर हम उसकी महत्ता को समझेंगे। अच्छा, अगर मैं बेसिक सा स्टेटमेंट आपके सामने बना दूं और आपसे कहूं बस ट्रू और फॉल्स बताइएगा। स्टेटमेंट है, as per the definition of cattle, cattle can be defined as a bovine animal, you can say domesticated for the purpose of milk, herd, transportation, power and also entertainment. तो मुझे बताइए क्या ये कैटल की परिभाषा सही होगी? Will it be a correct definition? मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं। मैंने कहा कि कैटल की परिभाषा में हम मानते हैं वो बोवाइन एनिमल्स जिसको डोमेस्टिकेट करा जा रहा है और पर्पस क्या है? Milk, meat, herd, transportation, power and entertainment also. तो यानी कि एग्जामिनर ये जो डिटेल्स हैं लास्ट की, इस पर खेलना चाह रहा है आपके साथ। तो बताइए ट्रू और फॉल्स। एंटरटेनमेंट भी है, पावर भी है उसमें। शायद आप में से कई लोग कहेंगे सर कैटल के बारे में तो हमें पता है, कैटल मतलब मिल्क के लिए यूज किया जाता है, फील्ड में यूज किया जाता है, ये क्या है पावर एंटरटेनमेंट? ये रॉन्ग है, है कि नहीं? लेकिन ये राइट है क्योंकि this is the correct definition. आप कहेंगे सर पावर कैसे? जैसे कि जो चक्की होती है, मींस जो आपके वीट एंड, uh, ग्रेन्स को, uh, बेसिकली उससे आप आटा बनाते हैं, तो वहां पर आपको या तो इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत पड़ेगी, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो वहां पर पावर का इस्तेमाल किससे होता था? कैटल से होता था। यानी कि उस जगह वहां पर हो, अगर उसमें कुछ गड़बड़ी है तो फिर कैटल का इस्तेमाल होता था। तो मतलब क्या, पावर भी है, एंटरटेनमेंट भी एक क्राइटेरिया है एज पर ब्रिटानिकाज डेफिनेशन, ध्यान रखिएगा। नाउ सेक्रेड माना जाता है, जैसे कि कृष्ण भगवान के बाल स्वरूप में जो गाय हैं, गौ माता है, उसकी महत्ता बताई गई है। और ऐसी नंदी की बात करें, बुल की बात करें तो वो वाहन कहे जाते हैं शिवजी के, तो ये भी एक कारण है। अब देखिए इंडियन ब्रीड्स। अब आप कहेंगे सर ये ब्रीड्स हमें रटने की जरूरत है क्या? नहीं, रटने की जरूरत नहीं है, लेकिन समझिए आपके जीएस पेपर 3 में मेंस में लाइव स्टॉक अलग से एक वर्ड दिया हुआ है और ये लाइव स्टॉक का पार्ट है। हमें पता होना चाहिए कि सरकार ने क्या-क्या योजनाएं इस दिशा में चलाई हैं और उस योजना में अगर विशेष रूप से सरकार मेंशन कर रही है साहिवाल को, सिंधी को, हरियाणा को, राठी को, तो आपको पता होना चाहिए कि हाँ ये काउ ब्रीड है। मैच द फॉलोइंग करके अगर क्वेश्चन आता है राष्ट्रीय गोकुल मिशन पर और या फिर उसमें एक स्टेटमेंट में ये ब्रीड्स डाल दी, तो आपको पता होना चाहिए कि yes I know these are cow breed, इतनी जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है। मैं इस पीडीएफ को शेयर कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, तो कोई दिक्कत नहीं, you can refer that. Now problems with cattles in India, अब समस्याएं क्या चल रही हैं जो कि हमारा मेन आज का इशू है। जरा इस केस को जरा स्टडी करते हैं। सबसे पहले पता होना चाहिए कि भारत वर्ल्ड का सबसे बड़ा मिल्क प्रोड्यूसर है। दुनिया का जो ग्लोबल, मतलब ये समझ, समझ लीजिए टोटल प्रोडक्शन है उसका 22% तो हम ही कर रहे हैं। आपके आंसर में कुछ डेटा आपको पता होना चाहिए, तो 22% याद रखिएगा और याद रखिएगा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हम ही हैं। अब इसमें और क्या प्रॉब्लम है, जैसे ऑक्सीटोसिन हार्मोन का इस्तेमाल कई डेयरी जो, अ, रखते हैं लोग वो इस्तेमाल करते हैं जिससे कि मिल्क के प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके, लेकिन ये इलीगल है, अननेचुरल है, राइट। इसके लेकर गवर्नमेंट की गाइडलाइन भी है। इससे पहले जब ऐसे कुछ केसेस पता लगे तो ऐसे में गवर्नमेंट द्वारा एक्शन लिया गया आईपीसी की धारा 429 के अंतर्गत, क्योंकि मिसचीफ बाय किलिंग और मेमिंग एनिमल्स, तो वहां पर ये आईपीसी की धारा लग सकती है, जो आपके पास लोग हैं उन्हें सेंसिटाइज कर दीजिएगा। या फिर सेक्शन 12 और prevention of animal cruelty act, तो दोनों धाराएं के तहत मुकदमा हो सकता है, सजा मिल सकती है। अब अदर प्रॉब्लम्स क्या हैं, जैसे कि जो कितने सारे जो लोग रखते हैं काउ या बफेलो, कई बार होता है कि उनके पास उतना पैसा नहीं होता कि उनके फूड को अरेंज कर सकें, तो ऐसे में वो उसको स्ट्रे छोड़ देते हैं, तो ये भी एक कारण है स्ट्रे एनिमल्स का। और स्ट्रे में भी आपको ज़्यादातर वो काउस मिलेंगी जो एक्चुअली मिल्क प्रोड्यूस अभी नहीं कर सकती उतना। अब देखिए करीब ये डेटा है, लाइव स्टॉक सेंसस कराया गया 2020 का डेटा है, वो कहता है करीब 50 lakh stray cows and buffaloes हमारे रोड्स पर हैं। अब इससे चैलेंजेस क्या क्या आ रहे हैं, चैलेंजेस देखिए, नंबर वन, एक तो attack on humans as well as crops. तो फार्मर्स को खासा प्रॉब्लम हो रही है रूरल सेक्टर में, क्योंकि पिछले कुछ समय में एकदम से संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ी है, राइट, क्योंकि सरकार ने कड़क कानून लाए अगेंस्ट स्लॉटर, ट्रैफिक इश्यूज हो रहे हैं रोड्स पर, और गार्बेज और प्लास्टिक अगर ये काउस बेसिकली क्योंकि डिपेंड हो जाती हैं, स्ट्रे हो जाती हैं, तो वहां पर फिर डेथ भी हो जाती है, तो ये भी एक समस्या है। अब prevention of cruelty animals act तो है ही, साथ में सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी कि राज्य सरकारें भी इसको लेकर अलग-अलग कानून लाएं, यानी कि अपने यहाँ के अलग कानून लाएं। तो राज्य सरकार कानून लाई है, लेकिन क्या स्लॉटर के अगेंस्ट कानून लाने से आपने ये तो कह दिया कि चलिए अब स्लॉटर नहीं होगा, राइट, लेकिन क्या इससे आपने जो काउस का पेन है या फिर जो इशू है उनका, क्या वो सॉल्व कर दिया? जरा हम अब कुछ डेटा को देखेंगे। सबसे पहले तो ये तो मेजर इशू है, राइट, यानी कि एक्सीडेंट में लोग भी मारे जा रहे हैं और काउज भी मारी जा रही हैं, किल्ड इन एक्सीडेंट। अब जरा ये डेटा देखिए, अभी बांदा टांडा हाईवे पर, उत्तर प्रदेश की बात है, 12 जो गाय हैं वो एक साथ हाईवे पर थी और ट्रक के साथ एक्सीडेंट हो गया और वहां पर नाउ पर्सन लूजिंग लाइफ। अब ये भी बड़ा चौंकाने वाला डेटा है। पंजाब गौसेवा आयोग का कहना है कि एक व्यक्ति हर 3 दिन में एक्सीडेंट के तहत मारा जा रहा है क्योंकि stray cows are on road. तो this is a major issue. अब यहाँ पर एक और चौंकाने वाला डेटा हमारे पास है, मध्य प्रदेश। वहाँ पर कहा जा रहा है 19.7 million actually cows and bulls हैं, और उसमें अगर हम इस आंकड़े को वहाँ की पॉपुलेशन से देखें तो ये कह रहा है कि एक काउ पर थर्ड, मतलब हर थर्ड पर्सन पर एक काउ है, राइट। तो दिस इज द पॉपुलेशन. दो साल में हमें हमें पता लग रहा है कि ten died due to stray cattles every month in Haryana. तो हरियाणा में ये चल रहा है, तो वो पंजाब का था, हरियाणा का था। आगे बढ़ने से पहले आपके लिए information, which state is associated with Nirbhaya Kadi campaign, आपको आंसर देना है कमेंट्स में, इसका आंसर मैं लास्ट में आपको बताने वाला हूं। पीएसआई Optionals स्टार्ट हो रहा है एटीन अगस्त से, तो जो लोग पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनल रिलेशंस को अपना एक पिलर मानते हैं मेरिट लिस्ट में आने के लिए, तो I am there for you. Eighteen से स्टार्ट हो रहा है, त्यागी लाइव कोड यूज करेंगे तो you can actually get this in twelve four nine nine. ऐसी GS foundation course full fledge आपकी preparation वहां पर हो जाएगी। आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं शशांक त्यागी फॉर यू पर। नाउ एयरपोर्ट, अब एयरपोर्ट पर रनवे पर कई बार कैटल्स आ जाते हैं, जैसे कि अहमदाबाद का किस्सा है कि वहां पर रनवे पर काउ आने की वजह से जो कार्गो प्लेन था वो रीडायरेक्ट करना पड़ा मुंबई की तरफ, और उसकी वजह से पांच फ्लाइट डिले हो गई। तो डिले का भी कारण हो रहा है, रिस्क का भी कारण हो रहा है इन स्ट्रे काउस की वजह से। रेलवे रोड्स की बात करें तो जो भारतीय किसान यूनियन है उसके एक नेता ने बताया कि देखो पिछले कुछ समय में क्योंकि काउस की संख्या बढ़ी है तो फार्मर्स जो है फिर अपने क्रॉप को बचाने के लिए वो काउस पर अटैक करते हैं या उनको भगाने की कोशिश करते हैं, और कई बार जो फॉर्म्स होते हैं ये रेलवे लाइन के पास में होते हैं, तो कितनी बार जो रेलवे लाइंस के पास में होते हैं इस वजह से जो काउस हैं वहां पर एक्सीडेंट हो जाता है। तो ये और एक और प्रॉब्लम खड़ी हो रही है। अब जरा द वायर का ये डेटा देखिएगा, 2014-15 में कहा गया, ये इंडियन रेलवेज ने बताया है, ठीक है, और द वायर ने इसको कवर किया, कहा 2014-15 में डेटा कहता है कि करीब 2000 से 3000 काउस ट्रेन एक्सीडेंट में मारी गई, ठीक है। अब देखिए 17-18 वाले साल में, 17-18 वाले साल में ये संख्या बढ़कर 14,000 हो गई। अब 18 से 19 वाले साल में 30,000 हो गई। तो यानी कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं हमें लग रहा है कि हमने काउ प्रोटेक्शन के लिए कितनी सारी स्कीम्स लाई हैं, कामधेनु आयोग बनाया है, राष्ट्र गोकुल मिशन बनाया है, सरकार फंडिंग भी कर रही है कितने सारे काउ शेल्टर्स की, गौशालास की, लेकिन फिर ये जो डेटा ये तो कुछ और कह रहा है। तो आपको नहीं लग रहा है ये तो जो गो रक्षा है अगर उसके सिद्धांत को भी कई लोग फॉलो करते हैं तो ये तो उसके भी खिलाफ जा रहा है। So actually there should be some solution here. अब गवर्नमेंट का रिस्पॉन्स देखिए, एक तो जैसे अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो वहां पर काउ प्रोटेक्शन सेस लगाया गया कुछ विभागों पर, और ऐसा नहीं केवल यहीं पर है, जैसे पंजाब की बात करें तो लुधियाना म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने एक साल में साढ़े तीन करोड़ रुपए वहां से, मतलब इस केवल सेस से इकट्ठे करे, और इसका इस्तेमाल किया जाता है जो जो काउ शेल्टर्स होते हैं, यानी कि जो आपकी गौशालाज होती हैं उनको देने के लिए। अब मैं आपको ग्राउंड डेटा बताऊं तो उत्तर प्रदेश का ये डेटा कहता है कि सरकार प्रति गाय पर, जो प्रति काउ है उस पर थर्टी रुपीज देती है पर डे, लेकिन जो टोटल खर्चा होता है वो होता है करीब सिक्सटी रुपीज।
तो यानी कि जो फंडिंग है वो कम है, पहली बात तो। फिर आप कहेंगे कि सरकार ज़्यादा दे सकती है, क्यों नहीं दे रही? उसका कारण है कि सरकार मानकर चल चलती है क्योंकि कई सारी एनजीओ द्वारा बनाए जाते हैं, तो एनजीओ को तो बाहर से भी फंडिंग मिलती है ना, they are not just dependent on this government, right. फिर दूसरा एक और इशू है कि ओवर क्राउडिंग, ठीक है, यानी कि बहुत ज़्यादा वहां पर क्राउडिंग है उन गौशालाज में जो है, और कई जगह यहाँ पर करप्शन है, मेजर करप्शन। तो देखिए वहां पर इतना सब कुछ ये खर्च कर रहे हैं साढ़े तीन करोड़ रुपए, लेकिन तब भी लुधियाना की सड़कों पर आपको स्ट्रे काउस मिल जाएंगी। राष्ट्रीय गोकुल मिशन सरकार ने दिसंबर 2014 में स्टार्ट किया। यहां से एक Prelims का क्वेश्चन बनता है, ध्यान रखिएगा। आपको ऑब्जेक्टिव्स पता होने चाहिए। सबसे पहले तो सरकार फोकस करिए indigenous breed development and conservation पे, ये इसका की ऑब्जेक्टिव है। इंडिजिनस यानी कि भारत की जो अपनी ब्रीड है उनको एक्चुअली सरकार डेवलप करना चाह रही है। साथ में सरकार जेनेटिक मेकअप को इंप्रूव करने के लिए क्रॉस ब्रीडिंग भी कर रही है। प्लस किसान की इनकम बढ़े मिल्क से, वो कब बढ़ेगी? जब उसके पास हाई ब्रीड का कैटल होगा। हाई ब्रीड का कैटल कैसे होगा? जब आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन जो करा जाता है ब्रीडिंग के लिए, तो उसकी सुविधा किसान को आसानी से उसके डोर स्टेप पर मिल जाएगी। साथ में ऑनलाइन किसान को पता रहेगा कि हाँ इस तरीके से ये जानकारी है, मेरी जो अभी जो मेरी ब्रीड है इस ब्रीड को मैं इस ब्रीड से मिक्स करूंगा तो मेरे पास बेटर बेटर कैटल होगा। तो सरकार ये सब यहाँ पर करना चाह रही है, ध्यान रखिएगा इन पॉइंट्स को, direct statement kind of question आ सकता है। साथ में राष्ट्रीय कामधेनु मिशन, आप कहेंगे कामधेनु आयोग, आप कहेंगे जब ऑलरेडी राष्ट्रीय गोकुल मिशन है फिर ये क्या कर रहा है? ये ध्यान रखिएगा इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है उन सभी इनिशिएटिव्स का जो कि कैटल रियरिंग के लिए, कंजर्वेशन, प्रोटेक्शन के लिए, डेवलपमेंट के लिए किए जा रहे हैं। इसके लिए अलग से 500 करोड़ रुपए आवंटित एलोकेट किए गए थे। अब अगर आपसे पूछा जाए कि which of the following is not an initiative for cattles in India, तो आप क्या बताएंगे? तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कौन कौन से इनिशिएटिव्स हैं, तभी तो बता पाएंगे। तो अगर आप डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री की वेबसाइट पर जाएंगे तो इनिशिएटिव्स आपको वहां पर वेबसाइट पर शो हो जाएंगे। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि इनको एक बार वेबसाइट को ओपन कीजिए प्लीज, कारण क्योंकि जो गवर्नमेंट का डेटा होता है सबसे ऑथेंटिक होता है, ठीक है। Just have a go through, पंद्रह मिनट इसको दे दीजिएगा तो आपका वो एक जो क्वेश्चन बना है Prelims में वो रुकेगा नहीं। लाइव स्टॉक आपका जीएस पेपर थ्री में अलग से दिया हुआ है, तो वहां पर भी आप डायरेक्ट इन स्कीम को जो हमने डिस्कस करी आप कोट करेंगे। Which state is associated with Nirbhaya Kadi campaign? Answer क्या है इसका? उड़ीसा है। अब जरा इस क्वेश्चन को देखिए, analyse the challenges and connected to issue of stray cows in India, Indian road, also suggest the possible solutions. तो इशू क्या है, जो चैलेंजेस हमने बताए वो चैलेंजेस आपको इसमें कोट करने हैं, और पॉसिबल सॉल्यूशंस क्या हैं। सॉल्यूशंस में इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन तो है ही, साथ में सिविल सोसाइटी एंड गवर्नमेंट दोनों को साथ मिलकर काम करना पड़ेगा। जो चैलेंजेस हमने बताए उन चैलेंजेस को रूट आउट करना पड़ेगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए कीप लर्निंग।